हम अगर होम पे क्लिक करते हैं तो ये यहाँ पे रिडायरेक्ट हो रहा है। अगर हम सर्विस पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हम लोग डायरेक्ट सर्विस पे रिडायरेक्ट हो रहे हैं। अगर हम कॉन्टैक्ट अस पे क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हम डायरेक्ट कॉन्टैक्ट अस पे रिडायरेक्ट हो रहे हैं। दोस्तों इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ एक agencywebsite कैसे क्रिएट करते हैं, और मैं आपको ये भी बताऊंगा one page website कैसे क्रिएट करते हैं। मैं एक one page website create करने वाला हूँ जो agencywebsite होगा, एक ही पेज में सब कुछ होगा, जैसे कि contact us, about us, service, everything एक ही पेज में होगा। लेकिन जब आप मेनू में क्लिक करेंगे, जैसे कि आप अगर सर्विस में क्लिक करते हैं, अबाउट अस में क्लिक करते हैं, कॉन्टैक्ट अस में क्लिक करते हैं, तो वही पेज में आपको रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। तो वो पेज कैसे क्रिएट करते हैं आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं। अगर आपको जानना है one page website कैसे क्रिएट करते हैं तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देख सकते हैं। Hello guys, my name is Pinak Das and you watching digitalpinak YouTube channel. दोस्तों इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाला हूँ one page website कैसे क्रिएट करते हैं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। लाल कलर जो बटन है उसको क्लिक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए जब भी, भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ यूट्यूब चैनल के ऊपर। इस वीडियो को लास्ट तक देखने के बाद दोस्तों अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो दोस्तों मैं चलता हूँ सीधे मेरे डैशबोर्ड के ऊपर। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं अपने डैशबोर्ड के ऊपर आ चुका हूँ। अब मैं अपने जो website है जो मैंने लास्ट टाइम डिज़ाइन किया था मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि मैंने सब कुछ डिलीट कर दिया है। आज मैं एकदम स्क्रैच से सब कुछ बनाऊँगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने सब पेजेस डिलीट कर दिया है। अभी ये ब्लॉगिंग website की तरह हो चुका है एकदम से। सिर्फ यहाँ पे चार आर्टिकल जो मैंने डाला था लास्ट टाइम वो आर्टिकल यहाँ पे है, मैंने वो डिलीट नहीं किया तो यहाँ पे ऐसे शो हो रहा है। लेकिन दोस्तों आज मैं पेज क्रिएट करूंगा और सब कुछ क्रिएट करके बताऊंगा कैसे आपको मेनू क्रिएट करना है, कैसे आप जो रिडायरेक्ट वाला ऑप्शन है वो सब कुछ कैसे करते हैं और one page website कैसे क्रिएट करते हैं, सब कुछ मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं। तो one page website create करने के लिए हमें सबसे पहले क्या चाहिए, हमें सबसे पहले एक पेज चाहिए जिसके पेज के ऊपर मैं बिल्ड करूंगा मेरा पूरा का पूरा website जो मैं एक पेज के ऊपर बिल्ड करूंगा। तो इसलिए मैं पहले पेज पे जाऊंगा और मैं यहाँ पे ऐड न्यू पे क्लिक करता हूँ। ऐड न्यू पे क्लिक करने के बाद मैं इस पेज का नाम दे दूंगा होम और मैं नीचे जाऊंगा। नीचे जाने के बाद यहाँ पे कंटेंट जो लेआउट है इसको मैं कर दूंगा हंड्रेड परसेंट फुल विथ और टाइटल पे कर दूंगा मैं इसको डिसेबल, जो टाइटल होता है और साइड बार होता है सब कुछ चला जाएगा। और उसके बाद मैं इसके कर दूंगा पब्लिश। अपडेट होने के बाद अब हम करेंगे एडिट विथ Elementor.
एडिट विथ Elementor देने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे एडिट सेक्शन आ चुका है। यहाँ पे जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कैसे आपको पेज क्रिएट करना है, जैसे कि यहाँ पे आपको प्लस बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे सेक्शन चूज़ करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे जो ऑब्जेक्ट्स मिल जाएंगे। किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर आप जो आप ऑब्जेक्ट आपको चाहिए पेज बिल्ड करने के लिए, आप अपनी website को डिज़ाइन के लिए वो आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। लेकिन आज मैं वैसा नहीं करने वाला हूँ। जैसे मैंने पिछली वीडियो में About Us section build किया था, सेम वे आज भी मैं प्री मेड पेज का इस्तेमाल करने वाला हूँ। इसके लिए मैं यहाँ पे जो ऐड टेम्पलेट है ये वाला ऑप्शन आप देख रहे हैं प्लस के बाजू में, इसमें क्लिक करने वाला हूँ और मैं यहाँ पे पेजेस जो है या मैं एक पेजेस यहाँ पे सिलेक्ट करने वाला हूँ। कोई भी आप पेजेस ले सकते हैं, मैं कोई भी एक पेजेस लेता हूँ, जैसे कि ये वाला पेजेस ही ले लेता हूँ और यहाँ पे जो इंसर्ट लिखा हुआ है मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। तो इंसर्ट पे क्लिक करते हैं दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाला टेम्पलेट यहाँ पे आ चुका है। अभी हमें क्या करना है, अभी हमें कुछ डिज़ाइन यहाँ पे सेट करना है। जैसे कि यहाँ पे जो वीडियो है ये वीडियो हमें चेंज करना है और हमें अपना खुद का वीडियो यहाँ पे अपलोड करना है। इसके लिए मैं अपने यूट्यूब चैनल पे जाऊँगा। यूट्यूब चैनल पे जाने के बाद कोई भी एक वीडियो मैं ले लेता हूँ, जैसे कि ये वाला वीडियो मैंने ले लिया है और इसका यूआरएल मैं करता हूँ कॉपी। यूआरएल कॉपी करने के बाद दोस्तों, तो यूआरएल को कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पे आऊँगा और यहाँ पे जो नील कलर का बटन है यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको लिंक का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको ये वाला लिंक जो है इसको पेस्ट कर देना है। तो यूआरएल को मैंने कर दिया यहाँ पे पेस्ट। यहाँ पे पेस्ट करते ही आप यहाँ पे देख पाएंगे कि ये वीडियो यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वीडियो यहाँ पे आ चुका है। तो वैसे आप वीडियो ऐड कर सकते हैं अपनी website के अंदर, कहीं पे भी आप वीडियो ऐड कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पे आपको वीडियो ऐड करना है तो सिंपली आपको यहाँ पे जाना है, ये जो डॉट ऑप्शन है और इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वीडियो सेक्शन है, इसको आप सिर्फ यहाँ पे ड्रैग करके यहाँ पे ड्रॉप कर दीजिए और ये यहाँ पे वीडियो सेक्शन यहाँ पे ऐड हो जाएगा। उसके बाद आपको यूआरएल चेंज करना है या और अपने आप वीडियो यहाँ पे ऐड हो जाएगा। तो वैसे आप वीडियो ऐड कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे अगर आप कुछ चेंज करना चाहते हैं, जैसे कि आ, कोई मैं यहाँ पे कुछ लिखता हूँ, जैसे कि यहाँ पे कुछ Headline मैंने चेंज करता हूँ, जैसे कि तो मैंने यहाँ पे लिख दिया grow your business with us. अगर नीचे का अगर हेडिंग आप चेंज करना चाहते हैं सिंपली हेडिंग के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको जो भी लिखना है आप यहाँ पे लिख सकते हैं। उसके बाद स्टाइल पे जाना है। स्टाइल पे जाने के बाद आपको पता है नेक्स्ट पिछले वीडियो में मैंने बताया कैसे एलिमेंट चेंज करना है, आप एलिमेंट चेंज कर सकते हैं। उसके बाद कलर चेंज कर सकते हैं, टाइपोग्राफी चेंज कर सकते हैं। टाइपोग्राफी में आप कुछ भी चेंज पॉप इन देना चाहते हैं और यहाँ पे आप विथ क्या रखना चाहते हैं, सब कुछ आप यहाँ चेंज कर सकते हैं। तो इतने डिटेल्स में हम नहीं जाएंगे, जब वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा। ओके, नीचे आते हैं। नीचे आने के बाद यहाँ पे देखते हैं ये क्या है। तो जैसे कि हम यहाँ पे एक हेडिंग, इसका भी हेडिंग चेंज कर देते हैं। यहाँ पे है who is it for, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं अबाउट आस। तो मैंने यहाँ पे अबाउट आस लिख दिया। ये सोच लिया कि ये हम लोग का अबाउट सेक्शन है, तो ये अबाउट आस हो गया। ओके, और नीचे आते हैं। नीचे आने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आवर टीचिंग टीम। तो आवर टीचिंग टीम, तो मैं टीचिंग यहाँ पे हटा देता हूँ और ये आवर टीम हो जाएगा। तो ये टीम सेक्शन हो गया जो हम लोग का टीम सेक्शन होता है। उसके बाद नीचे आते हैं, तो नीचे आने के बाद ये कुछ, जैसे कि यहाँ पे अगर आप हेडिंग ऐड करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे एक हेडिंग ऐड कर लेता हूँ। फिर हेडिंग ऐड करने के लिए आप मुझे प्लस जो बटन है यहाँ पे क्लिक करना है, तो प्लस बटन पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे एक सिंगल सेक्शन में ले लेता हूँ। और एक सिंगल सेक्शन लेने के बाद यहाँ पे जो डॉट यहाँ पे क्लिक करना है, हेडिंग को यहाँ पे यहाँ से ड्रैग करके यहाँ पे आके ड्रॉप कर देना है और यहाँ पे आप हेडिंग चेंज कर सकते हैं। मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ जैसे कि sum of our work, sum of our work यहाँ पे लिख दिया मैंने और इसमें अलाइनमेंट को कर दिया मैंने मिडिल। और अगर आप कलर चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे स्टाइल पे आना है और उसके बाद यहाँ पे टेक्स्ट का कलर आप, आपको दिखेगा, तो यहाँ पे आप कोई भी कलर चेंज कर सकते हैं। और मैं सिंपली यहाँ पे ब्लू दे देता हूँ जो अच्छा लगेगा यहाँ पे इस पेज के साथ। और यहाँ पे टाइपोग्राफी में ये मैं कर देता हूँ पॉपिंस। पॉपिंस करने के बाद मैं हेडिंग का साइज़ चेंज कर लेता हूँ। साइज़ को मैं कर लेता हूँ थर्टी और विथ को कर देता हूँ सेवन हंड्रेड। तो अंडरलाइन करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे जो डेकोरेशन है उसके बाद मैं अंडरलाइन कर दूंगा और यहाँ पे ये हेडिंग यहाँ पे ऐड हो चुका है। तो नीचे हम आएंगे, नीचे आने के बाद हम देखते हैं यहाँ पे क्या है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हम लोगों का कॉन्टैक्ट अस फॉर्म हो गया। तो ये कॉन्टैक्ट अस है। तो और यहाँ पे आप अगर आप चाहते हैं कि अपना एड्रेस सिलेक्ट करना हो तो यहाँ पे अपना एड्रेस दे सकते हैं, सब कुछ आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे सब कुछ एडिटेबल है। अब मैप में भी आप अपना खुद का अपने जो आपका ऑफिस का एड्रेस है वो भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। तो ये हो गया हम लोग का कॉन्टैक्ट अस। तो एक चीज़ यहाँ पे मिसिंग है वो है सर्विस। सर्विस सेक्शन यहाँ पे मिसिंग है। तो सर्विस सेक्शन के लिए मैं क्या करता हूँ, अबाउट आस के बाद सर्विस सेक्शन को हम ऐड करते हैं। इसके लिए यहाँ पे जो प्लस का बटन है हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद मैं फिर से यहाँ पे ऐड टेम्पलेट पे क्लिक करूँगा। अभी हम टेम्पलेट्स नहीं ऐड करेंगे, अब हम ऐड्स करेंगे ब्लॉक्स। तो मैं यहाँ पे ब्लॉक्स जो है यहाँ पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारे प्री मेड ब्लॉक्स यहाँ पे आ चुका है। ये पेज नहीं, ये ब्लॉक्स है, सिर्फ एक ब्लॉक्स सेक्शन है। तो आप कोई भी ब्लॉक सेक्शन आप चाहते हैं तो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ, टाइप करता हूँ सर्विस। सर्विस टाइप करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। तो आप कोई भी एक सर्विस सिलेक्ट कर सकते हैं जो आपके हिसाब से हो। तो मैं कोई भी एक ले लेता हूँ, जैसे ये वाला ऑप्शन मैं ले लेता हूँ और मैं करता हूँ इसको इंसर्ट। तो मैंने यहाँ पे इंसर्ट कर दिया। अबाउट अस के बाद ये सर्विस वाला ऑप्शन यहाँ पे आ चुका है और ये इसके उसके बाद है आवर टीम।
और ये जो सर्विस है ये, ये इसको भी आप एडिट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे बहुत सारे आइकन से आप चेंज करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। सिंपली आइकन के ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ पे आप देख सकते हैं आइकन लाइब्रेरी। तो आइकन लाइब्रेरी के आइकन लाइब्रेरी में आपको बहुत सारे आइकन यहाँ पे मिल जाएंगे। जैसे कि मैं यहाँ पे लिखता हूँ फेसबुक, फेसबुक टाइप करते यहाँ पे आप देख सकते हैं फेसबुक आ चुका है। तो मैं फेसबुक को ऐड कर देता हूँ। जैसे कि टैक्स है, टैक्स को मैं एडिट करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे टैक्स को एडिट कर लूँगा। मैं यहाँ पे लिख दूँगा फेसबुक एड्स। उसके बाद यहाँ पे ग्राफिक डिज़ाइन जो है, ग्राफिक डिज़ाइन तो ठीक है, लेकिन हम जो इसका इमेज है वो हम आइकन है वो हम चेंज करेंगे। तो आइकन के लिए हम इमेज पे हम क्लिक करते हैं। इमेज पे ये इमेज आ गया। तो इमेज वाला ये है ग्राफिक डिज़ाइन का इमेज, मैंने हमने आइकन चेंज कर दिया है। और कंसल्टेंट तो है, इसको मैं इसके लिए हम कंसल्टेंट का आइकन चेंज करेंगे। कंसल्टेंट के आइकन के लिए हम कुछ और चूज़ कर लेते हैं, जैसे कि फिर फ़ोन सर्च करते हैं और कोई भी एक आइकन हम चूज़ कर लेते हैं। जैसे कि ये वाला फ़ोन का आइकन हमने यहाँ पे डाल दिया है। तो वैसे आप और भी जो जितने भी आइकन्स है वो आप चेंज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे वेब डेवलपमेंट है, आइकन को हम कर लेते हैं WordPress, और मैं यहाँ पे आइकन करता हूँ इंसर्ट। तो यहाँ पे आप जैसे वेब डेवलपमेंट आइकन यहाँ पे हो चुके हैं। और अगर आप कुछ लिखना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको ऑप्शंस मिलते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, मेरे कर्सर को फॉलो कीजिए, आप कुछ भी यहाँ पे लिखेंगे तो ये यहाँ पे चेंज हो जाएगा। तो वैसे आप यहाँ पे लिख सकते हैं। अगर स्टाइल पे जाके आप कलर चेंज करना चाहते हैं तो आप चेंज कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप ब्लू रखना चाहते हैं तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो ये ब्लू हो जाएगा। अगर आप ये जो फॉन्ट है इसको चेंज करना चाहते हैं, इस फॉन्ट को चेंज करने के लिए आपको सीधे कंटेंट पे जाना है। कंटेंट पे जाने के बाद आपको टाइपोग्राफी में जाना पड़ेगा। टाइपोग्राफी में जाने के हम करते हैं पॉपिंस, और पॉपिंस में जाने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं ये पॉपिंस हो चुका है। और इसको आप बड़ा भी कर सकते हैं, छोटा भी कर सकते हैं, आपके हिसाब से आप इसको रख सकते हैं और सब कुछ एडिटेबल है। तो मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता हूँ, तो मैं सिंपली आपको बता रहा हूँ आप सब कुछ एडिटेबल है, कर सकते हैं। हमें क्या क्या सेक्शन चाहिए था, हमें होम चाहिए था, सर्विस सेक्शन चाहिए था, अबाउट अस चाहिए था, टीम और कॉन्टैक्ट अस, जो सब कुछ हमें मिल चुका है। अगर आप और भी सेक्शन ऐड करना चाहते हैं नीचे तो आप ऐड कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं यहाँ पे के ऊपर जैसे कि बहुत सारे प्रीमेड क्वेश्चन होते हैं, लोगों के माइंड में कुछ क्वेश्चन होंगे आपके website के बारे में, अगर आप वो भी ऐड करना चाहते हैं तो सिंपली आपको फिर से टेम्पलेट में जाना है। टेम्पलेट में जाने के बाद आपको ब्लॉक्स में जाना है और ब्लॉक में जाने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं क्वेश्चन आप यहाँ पे इंसर्ट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ इंसर्ट पे, इंसर्ट पे क्लिक करते हैं आप देखेंगे कि ये ऑटोमेटिकली इंसर्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाला ऑप्शन यहाँ पे आ चुका है। जो क्वेश्चन होता है लोगों के माइंड में, अगर आपके website के बारे में, आपके एजेंसी के बारे में कुछ क्वेश्चन हो, ये लोग जो पूछना चाहते हैं ऑलरेडी आप उनके आंसर आप यहाँ पे दे सकते हैं, लोग को बहुत हेल्प हो जाएगा। तो वैसे आप कर सकते हैं, क्वेश्चन भी आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे सब कुछ एडिटेबल है, मैं फिर से बता रहा हूँ। तो यहाँ पे आप जैसे कि मैंने यहाँ पे इसका हेडिंग भी चेंज कर सकते हैं, इसके पे कुछ लिखना चाहते हैं आप यहाँ पे लिख सकते हैं। अभी हम करते हैं इसको अपडेट। तो हमने इसको अपडेट कर दिया। अभी हमें कुछ सेटिंग्स चेंज करना है। जैसे कि पहले मैंने सब कुछ डिलीट कर दिया, सब पेजेस डिलीट कर दिया है, तो कुछ सेटिंग हमें फिर से चेंज करना होगा, जिसके लिए हमें जाना होगा डैशबोर्ड के अंदर। तो मैं चाहता हूँ सीधे मेरे डैशबोर्ड के अंदर।
डैशबोर्ड के अंदर आने के बाद हम जाएंगे सेटिंग पर। सेटिंग पे जाने के बाद हम जाएंगे रीडिंग पे। रीडिंग पे आने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाला ऑप्शन यहाँ पे सेट किया हुआ है, जैसे कि your latest post. इसलिए ये हम लोग का website जो है फिलहाल वो ब्लॉग की तरह सब कुछ आर्टिकल जो है वो पहले आ रहे हैं, तो हमें ये सिलेक्ट करना होगा, ये स्टेटिक पेज। ये इसके बाद हमें होम पेज जो है इसको करना होगा, होम वाला जो पेज मैंने क्रिएट किया अभी, और मैं कर दूंगा इसको सेव चेंज। सेव चेंज करने के बाद मैं अपने website को ओपन करता हूँ। तो हमने जो अभी क्रिएट किया था ये वाला पेज यहाँ पे आ चुका है। अभी हम मेनू बार ऐड करेंगे, यहाँ पे मेनू बार ऐड करेंगे। तो मेनू बार ऐड करने के लिए हमने जो last time menu bar add किया था वो हमने पेजेस क्रिएट किए थे, लेकिन आज हम पेजेस नहीं क्रिएट करेंगे। हम सीधे जाएंगे अपीयरेंस में, मेनू में। उसके बाद हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे कस्टम लिंक्स यहाँ पे क्रिएट करेंगे। कस्टम लिंक और कस्टम यूआरएल हम यहाँ पे ऐड करेंगे। अभी हम जो यहाँ पे, अ, कस्टम लिंक्स, अ, ऐड करने वाले हैं, इस लिंक में क्लिक करते लोग दूसरे पेज पे नहीं जाएंगे, वो रिडायरेक्ट हो जाएंगे। नीचे जो सेक्शन वाइज वो रिडायरेक्ट हो जाएंगे। इसके लिए हमें क्या करना होगा, लिंक टैक्स जो है यहाँ पे हमें लिखता हूँ होम, तो हमें मेनू चाहिए होम, और यहाँ पे जो यूआरएल है, यूआरएल तो नहीं है तो हम मैं यहाँ पे दे दूंगा हैश। हैश देने के बाद मैं यहाँ पे लिखूंगा होम। तो आपको याद रखना होगा ये जो पार्ट मैं लिख रहा हूँ होम, इस होम को हमें और एक जगह पेस्ट करना होगा। यहाँ पे मैं जो कुछ भी लिखूंगा हैश के बाजू में वो मैं और एक जगह पेस्ट करूंगा। ये वाला पेस्ट करने के बाद ही हमें वो सेटिंग कंप्लीट होगा। तो यहाँ पे जो कुछ भी आप लिखोगे वही इम्पोर्टेंट होता है। तो जैसे कि मैं यहाँ पे होम लिखा, उसके बाद ऐड टू मेनू में कर दूंगा। उसके बाद मैं यहाँ पे लिखता हूँ सर्विसेज, हैश देके मैं लिख लूँगा सर्विसेज और मैं कर दूंगा ऐड टू मेनू। सेम मैं और तीन कर लूँगा, जैसे कि टीम, अबाउट अस और कॉन्टैक्ट अस। और यहाँ पे जो यूआरएल है जो हैशटैग के बाद मैं लिख रहा हूँ, इसमें कोई भी गैप मत देना। Home, services, team, about us, contact us. अब हम कुछ इसको ठीक करते हैं, जैसे कि होम के बाद सर्विस ठीक है, उसके बाद अबाउट अस को हम ऊपर लाते हैं और उसके बाद टीम और उसके बाद कॉन्टैक्ट अस। तो ये हम लोग का हो गया मेनू। और हम मैं करूँगा अभी मेन मेनू में क्लिक और मैं सेव मेनू, उसके बाद मैं करता हूँ इसको रिफ्रेश। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे home, services, about us, team, contact us, menu bar यहाँ पे आ चुका है। सिंपली अभी हमें इसको रिडायरेक्ट करना है। रिडायरेक्ट करने के लिए मैं Elementor पे जाऊंगा। अभी हम Elementor की मदद से करेंगे। तो यहाँ पे फिर से मुझे क्लिक करना होगा एडिट विथ Elementor. ये जो आप बार देख रहे हैं, मैं लॉगिन हूँ इसलिए ये, ये दिख रहा है। अगर मैं लॉग आउट होता तो ये बार आपको नहीं दिखाई देता। जब आप लॉगिन होंगे तो आपको यहाँ, यहाँ से भी आप रिडायरेक्ट हो सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप कस्टमाइज भी कर सकते हैं, ये यहाँ से आप डैशबोर्ड में भी जा सकते हैं, सब कुछ यहाँ पे यहाँ से कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे एडिट विथ Elementor पे क्लिक करता हूँ।
तो एडिट विथ Elementor पे क्लिक करने के बाद अब हमें क्या करना होगा, अभी हमें क्या चाहिए, अभी इस सेक्शन में अभी जब भी कोई होम पे क्लिक करेगा तो ये वाला सेक्शन ओपन होना है और सर्विस पे क्लिक करते ही ये जो सर्विस वाला ऑप्शन है यहाँ पे आना है और यहाँ पे अबाउट अस पे क्लिक करते ही लोगों को यहाँ पे रिडायरेक्ट होना है और उसके बाद टीम पे क्लिक करते हैं यहाँ पे जो टीम वाला सेक्शन है तो इसमें लोगों को रिडायरेक्ट होना है, ये हमें करना है। इसके लिए मैं क्या करता हूँ, एक एक करके सब कुछ करता हूँ। जैसे कि अभी होम वाला सेक्शन में करता हूँ, इसके लिए हमें थ्री डॉट जो दिखाई दे रहा है यहाँ पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद मैं जाऊँगा डैशबोर्ड में और मेनूज में। मेनूज पे जाने के बाद तो ये हमारा कस्टम लिंक होम है, तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये यूआरएल जो सेक्शन है यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे हैश के बाद जो कुछ भी है मैं यहाँ पे कॉपी करता हूँ। तो मैंने यहाँ पे किया कॉपी। उसके बाद मैं जाऊँगा फिर से Elementor में। जाने के बाद मैंने जो थ्री डॉट पे क्लिक किया था उसके बाद मैं करूँगा एडवांस। एडवांस में क्लिक करने के बाद मैं आऊँगा नीचे और यहाँ पे C S S I D जो यहाँ पे आप देख सकते हैं, सिंपली यहाँ पे आपको करना होगा पेस्ट। तो मैंने यहाँ पे कर दिया पेस्ट और मैं यहाँ पे कर दूंगा अपडेट। अभी हमें करना है ये सर्विस वाला ऑप्शन, जो सर्विस यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, तो सर्विस वाले सेक्शन को ऐड करना है। होम के बाद सर्विस है तो सर्विस वाले सेक्शन को ऐड करना है। इसके लिए मैं जाऊंगा सर्विस वाले सेक्शन पे, जहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है ये है सर्विस वाला सेक्शन, our service. तो यहाँ पे मैं थ्री डॉट जो लिखा है यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ और मैं जाऊँगा एडवांस में और मैं जाता हूँ फिर से मैं मेनू में जाने के बाद फिर सर्विस जो यहाँ पे लिखा है तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे हैश के बाजू में जो कुछ भी आप लिख के रखे हैं तो सब कुछ करना है कॉपी। हैश को कॉपी मत करना है, हैश की बाजू में जो कुछ भी आपने लिखा है सब कुछ कॉपी करना है। मैंने कर दिया कॉपी। उसके बाद फिर से Elementor पे आना है। आने के बाद एडवांस पे जाने के बाद सी एस एस I D पे आपको करना है पेस्ट। तो ये सर्विस वाला ऑप्शन भी हो गया है। उसके बाद मैं जाता हूँ अबाउट अस, ये जो थ्री डॉट है मैं यहाँ पे करता हूँ क्लिक और उसके बाद मैं जाऊँगा एडवांस पे, मैं फिर से जाऊँगा मेनूज पे, अभी मैं जाऊँगा अबाउट अस पे। अभी हम करेंगे कस्टम यूआरएल को कॉपी और मैं फिर से जाऊंगा Elementor पे। अभी सी एस एस जो आईडी है यहाँ पे करूंगा मैं पेस्ट। उसके बाद हमें चाहिए टीम, तो टीम वाला जो मैंने यहाँ पे मेनू ऐड किया है सिंपली मैं इसको करूंगा कॉपी। मैं फिर से जाऊंगा Elementor पे। अभी हम लोग का टीम वाला सेक्शन कहाँ पे है, नीचे आऊँगा और यहाँ पे करूँगा थ्री डॉट पे क्लिक और यहाँ पे जाऊँगा एडवांस, यहाँ पे सी एस एस I D पे करूँगा मैं इसको पेस्ट। अभी हमें क्या चाहिए, Contact us. ओके, तो हम लोग का जो ये ये वाला सेक्शन है our sum of our work, ये हमने मेनू में ऐड नहीं किया और ये जो कुछ क्वेश्चंस है वो ऐड नहीं किया। अभी हम डायरेक्ट ऐड करेंगे Contact us. तो Contact us के लिए मैं सिंपली नीचे जाऊंगा Contact us के ऊपर और Contact us में जो ये थ्री डॉट है यहाँ पे जो बीच में, यहाँ पे मैं करूँगा क्लिक। उसके बाद मैं जाऊँगा एडवांस, मैं जाऊँगा मेनूस में और हम Contact us का जो यूआरएल है, जो कुछ भी आपने लिखा या फिर हमने लिखा, तो मैं करता हूँ इसको कॉपी और मैं C S S I D में करता हूँ इसको पेस्ट और मैं करता हूँ अपडेट। तो मैंने क्या किया, मैंने जो यहाँ पे जितने भी मेनूज है, home, service, about us, team और Contact us, सबको मैंने रिडायरेक्ट कर दिया है। अभी मैं करता हूँ अपडेट होने के बाद मैं आपको शो करता हूँ ये रिडायरेक्ट हुआ कि नहीं। अभी हम एक नया टैब ओपन करते हैं हम लोग को website का। तो ये नया टैब ओपन हो रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हम लोग का जो website हमने अभी क्रिएट किया है, हम अगर होम पे क्लिक करते हैं तो ये यहाँ पे रिडायरेक्ट हो रहा है। अगर हम सर्विस पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हम लोग डायरेक्ट सर्विस पे रिडायरेक्ट हो रहे हैं। अगर हम अबाउट अस पे क्लिक करते हैं तो ये आप देख सकते हैं हम लोग अबाउट अस पे रिडायरेक्ट हो रहे हैं। अगर हम टीम पे क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हम टीम पे, आवर टीम पे डायरेक्ट रिडायरेक्ट हो रहे हैं। अगर हम Contact us पे क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हम डायरेक्ट Contact us पे रिडायरेक्ट हो रहे हैं। इस तरह से आप one page website क्रिएट कर सकते हैं। अगर आप अपने लैंडिंग पेज में भी ऐसा कुछ मेनूस देना चाहते हैं, जैसे कि, कि लैंडिंग पेज पे मेनूस नहीं होता है, लेकिन आप अगर देना चाहते हैं तो आप इस तरह रिडायरेक्ट करके कॉल टू एक्शन पे लोगों को भेज सकते हैं। तो मैंने आज आप लोगों के साथ शेयर किया है one page agencywebsite कैसे क्रिएट किया जाता है। आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा। अगर आपको अच्छा लगा तो मेरे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला तो मेरे इस Channel को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपको कोई भी सवाल हो, कुछ भी जानना है तो आप मुझे मेरे Instagram आईडी पे DM कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो जल्दी से लाइक कर दीजिए। जय हिंद, जय भारत।